क्या बदलने वाली है यूपी की राजधानी क्या लखनव से हटने वाला है राजधानी का तमगा क्या राजधानी के लिए नए जिले का होगा राज्य अभिशे क्या सियम योगी करने जा रही है ये बड़ा काप कि यूपी की राजधानी लखनव जहां से यूपी की सियासत की दिशा और डशा तैह होती है क्या उस लखनव को राजधानी से हटानी की तैयारी चल रही है क्या योगी सरकार इस मनसूवे पर काम कर रही है क्या CM योगी का बार बार अयुद्या दौरा इसी ओर इशारा कर रहा है क्या अयुद्या की बदलती तस्वीर इसी ओर संकेत दे रही है अब आप कहेंगे कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं अचानक ऐसा क्या हो गया जो ये ख़वर हवा में तेड़ने लगी बताएंगे आपको इन कयासों की पूरी दास्ता समझाएं गया ये भी बताएंगे कि अचानक हमारे ऐसा कहने के पीछे आधार क्या है लेकि उससे पहले कुछ और हैं जिसे जानना आपके लिए जरोरी है आपको याद होगा कि जब मानिनिय सुप्रीम कोट ने एउध्या में राम मंदिर बनाने का फैसला सुनाया था तब से लेकर अब तक सियम योगी आधितिनाथ कई बार एउध्या का दोरा कर चुकी है अपने दोरे के दोरान जह केबिनेट की बैठक भी कर चुकी है जिसके बाद से ही अपवाओं का वाज़ार गर्भ होने लगा था लोग ये कयास लगाने लगे थे कि सियम योगी कुछ बड़ा करने वाले हैं लेकिन हम आज जिस आधार पर ये बात कह रहे हैं उसे सुनकर आपके मन में ये सवाल कि इसका कोई ठोस आधार नहीं है फिर भी सवाल उठता है कि अगर आधार नहीं है तो ये बात कहां से निकल कर सामने आई हैं तो चलिए बताते हैं आपको दरसल श्री राम जन्मुमी तीर्थ श्यत्र टरष्ट के कोशा ध्यक्ष गोविंद देवगिरी ने अपने एक स्वीर को लेकर ऐसी समावना जताई थी कि आने वाले वक्त में हो सकता है कि स्यम्योगी के मन में ऐसे कोई विचार आजाए तो उस्ता हूँ कि जिस धंग से अलग्या का विकास हो रहा है तो मुखा विकास हो रहा है और जिस धंग से पूरी पिश्वती चेपना कि चीच जा रही है तो मुख्य मंत्री महोदय यूगी जी को मन में ऐसा पिचार आजाए कि क्यो रोक्तर पुझेश की राज था कि अलग्या कोई हो रहा है तो कि भी असम्माव नहीं है यह हो सकता है वो हो ता नहों सुना आपने क्या कह रही है गोविंद देप किरी जी कै ऐसे एक छटके में उन्होंने इतनी बड़ी बात कह दी और बहुत बड़े संकेत दी जिसे सियासी गलियारों में हल चल मचनी तेह है क्योंकि अगर ऐसा होता है तो निश्चत तौर्प से इसका फाइदा बीजेपी को मिलेगा क्योंकि सीम योगी का ये कदम कहीं न कहीं हि पूरी तरह से बीजेपी के पाले में लाकर ख़ड़ा कर दिखा विरो रिपोर्ट स्रिष्ट यूपी